Hello friends, welcome back to my channel Lata Ki library. आज मैं आपके साथ बहुत ही खूबसूरत पैटर्न शेयर करने जा रही हूँ। इस पैटर्न को आप ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। Ladies sweater, cardigan, koti, jacket, gents half sweater, full sweater, jacket, बच्चों के all project, girls top, girls sweater, girls jacket, cap, blanket. इसके अलावा आप इस पैटर्न को बॉर्डर के लिए भी अप्लाई कर सकते हैं। बन के बहुत ही खूबसूरत हमारा ये पैटर्न आ जाता है और फ्रंट साइड से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। सबसे पहले हम अपने प्रोजेक्ट के हिसाब से फंदे डालेंगे, फिर कोई सा भी बॉर्डर पैटर्न बना के कंप्लीट करेंगे। बॉर्डर पैटर्न कंप्लीट होने के बाद हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट होता है। इस, इस पैटर्न को बनाने के लिए हमने फाइव के मल्टीपल में फंदे डालने। अब हम अपना पैटर्न बनाना स्टार्ट करते हैं। तो देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो बॉर्डर कंप्लीट होने के बाद फ्रंट साइड से पैटर्न की फर्स्ट रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। पहला फंदा उतार लेना है, धागा अपनी साइड करेंगे और देखिए तीन फंदे उल्टे। पहला फंदा छोड़ के यहाँ से हमारा ये पैटर्न बनना स्टार्ट हो गया। एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे। फिर धागा पीछे करेंगे। अब नेक्स्ट हमने दो फंदों में पैटर्न डालना है। तो देखिए इन दोनों फंदों को हम एक साथ बुनेंगे और ऐसे बैक साइड की तरफ से दोनों फंदों में सिलाई डालेंगे। अब देखिए इन दोनों फंदों को हमें एक साथ बुनना है, दो फंदे बनाने, एक। अब आगे वाले फंदे को एक बार और बुनेंगे। देखिए इस तरीके से ये दो फंदों से हमने दो फंदे बना दिए। अब इन्हीं पांच फंदों का प्रोसेस हमने आगे रिपीट करना है। तो देखिए तीन फंदे उल्टे, एक, दो, तीन, धागा पीछे दो फंदों में पैटर्न डालेंगे। तो बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे, दोनों फंदों को एक साथ बुनेंगे, दो फंदे बनाएंगे, एक, फिर एक बार आगे वाला फंदा बुन लेंगे तो दो। फिर नेक्स्ट यही प्रोसेस रिपीट होगा, एक, दो, तीन, तीन फंदे उल्टे, दो फंदों में पैटर्न आएगा। तो बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे और दोनों फंदों को एक साथ बुन के दो फंदे बना लेंगे, एक हो गया। फिर आगे वाला फंदा एक बार और बुनेंगे, ये दो। अब लास्ट में हमारे तीन फंदे उल्टे और एक फंदा सीधा आ जाएगा। तो देखिए फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की फर्स्ट रो कंप्लीट हो गई। हमारे प्रोजेक्ट के हिसाब से हमारे फर्स्ट रो में जितने भी फंदे होंगे हमने यही प्रोसेस रिपीट करना है। अब रॉन्ग साइड से देखिए सेकंड रो। अब सेकंड रो में देखिए पहला फंदा उतार लेंगे। अब देखिए फ्रंट साइड से देखिए जो तीन फंदे उल्टे आए हैं इनमें से देखिए एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा।
और एक फंदा उल्टा आएगा। इस तरीके से देखिए। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से देखिए जो दो पैटर्न वाले फंदे हैं इनमें से एक फंदा उल्टा आ जाएगा और एक फंदा हम बिना बुने उतार लेंगे। अब नेक्स्ट देखिए ये फ्रंट साइड से तीन उल्टे फंदे हैं, इनमें से देखिए बैक साइड से एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा आ जाएगा। अब देखिए फ्रंट साइड की तरफ से ये हमारे पैटर्न वाले फंदे आ जाते हैं, तो इनमें से एक फंदा उल्टा बुनेंगे और एक फंदा बिना बुने। अब नेक्स्ट देखिए एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। अब देखिए ये पैटर्न वाले दो फंदे आ जाते हैं, इनमें से एक फंदा उल्टा और एक फंदा बिना बुने। फिर नेक्स्ट देखिए तीन फंदे आ जाते हैं, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारी पैटर्न की सेकंड रो कंप्लीट हो गई। अब देखिए फ्रंट साइड से पैटर्न की थर्ड रो, थर्ड रो में हमारा पैटर्न रिपीट होगा। तो देखिए रिपीट रो, पहला फंदा उतारेंगे, तीन फंदे उल्टे, एक दो तीन, दो फंदों में पैटर्न आएगा। तो देखिए बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे दोनों फंदों में और दो फंदे बना लेंगे। धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, दो फंदों में पैटर्न आएगा तो दोनों फंदों में हम बैक साइड की तरफ से सिलाई डालेंगे। एक फंदा हो गया, फिर आगे वाला फंदा एक बार और बुनेंगे, ये दो, फिर धागा अपनी साइड, तीन फंदे उल्टे, दो फंदों में पैटर्न आएगा। धागा अपनी साइड, लास्ट के तीन फंदे उल्टे, एक फंदा सीधा। तो देखिए ये फ्रंट साइड से हमारी पैटर्न की थर्ड रो कंप्लीट हो गई। रॉन्ग साइड से देखिए फोर्थ रो, फोर्थ रो को हम सेकंड रो की तरह बुनेंगे। तो देखिए पहला फंदा उतारेंगे, एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा, एक फंदा उल्टा। अब नेक्स्ट देखिए पैटर्न वाले ये दो फंदे आ जाते हैं, इनमें से एक फंदा उल्टा और एक फंदा बिना बुने। ये देखिए फ्रंट साइड से देखिए जो तीन फंदे उल्टे हैं इनमें से देखिए एक फंदा उल्टा, एक फंदा सीधा और एक फंदा उल्टा। फिर पैटर्न वाले फंदे दो फंदे आ जाते हैं तो एक फंदा उल्टा बुनेंगे और एक फंदा बिना बुने। फिर नेक्स्ट देखिए फ्रंट साइड की तरफ से जो तीन उल्टे फंदे हैं इनमें से एक उल्टा फंदा बुनेंगे, एक सीधा और एक उल्टा।
अब नेक्स्ट ये दो फंदे आ जाते हैं, इनमें से एक फंदा उल्टा और एक बिना बुने। नेक्स्ट देखिए ये तीन फंदे आ जाते हैं तो इनमें से एक उल्टा, एक सीधा और एक उल्टा फंदा बुन लेंगे, लास्ट का फंदा उल्टा। तो देखिए रॉन्ग साइड से हमारे पैटर्न की फोर्थ रो कंप्लीट हो गई। अब फ्रंट साइड से जो फिफ्थ रो आएगी उसको हम फर्स्ट रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। रॉन्ग साइड से जो सिक्स रो आएगी उसको सेकंड रो की तरफ बुनते हुए कंप्लीट करेंगे। इन्हीं दो सिलाइयों के पैटर्न को हमने बार बार रिपीट करते जाना है और बन के देखिए हमारा पैटर्न कुछ इस तरह से आ जाएगा। ये देखिए बहुत ही सुंदर, बहुत ही आसान पैटर्न है। आप इसे ऑल प्रोजेक्ट में अप्लाई कर सकते हैं। दोस्तों अगर आपको हमारा video पसंद आया हो तो कृपया लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और आप हमारे चैनल में नए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thank you.